पंचमी अश्टमी अइकादशी प्रदोश शिवरात्री अमावस्या पूनिमा इस दिन ये साथ दिवस आपको बताए थे और कहा गया था कि पांच-पांच दिये लगाना शाम के समय पर बन सके उन दिये को लंबी बाती का कौनसी बाती का चम के बोलो जरा लंबी बाती का आ लंबी बाती का जो दीप होता है वो दीप हमारे जीवन में वंश की विवर्दी करता है इसलिए हमारे पित्रों का दिया देवी जी का दिया नवरात्रे का दिया ये सब लंबी बाती के लगते तो लंबी बाती का जो दीप होता है वो हमारे वंश की विवर्दी करता है वो पैसा भी हमारा बापिस लोटा कर लाता है इसलिए लंबी बाती के दीप का इसमर्ण सावन के महीने में जो अधिक मास पड़ता है उसमें साथ जगा अठाथ साथ तिथियां एसी हैं जिस दिन पाँच दीप का वर्णन किया गया है हमारे सास्तु अब बहुत साउधानी से सुनियगा पहली है पंचमी तिथि अधिक मास सावन का जब मेल हो अधिक मास सावन के महीने में अगर पड़े और पंचमी तिथि आप अगर शुरू की मतलब आज भी पंचमी है मानलो आज की पंचमी अगर आप नहीं कर पाए तो अगली जो पंचमी आजाए अधिक मास के महिने में आप वो भी कर सकते हैं पंचमी, अश्तमी, एकादशी, प्रदोश, शिवरात्री, अमावस्या, उनिमा ये साथ तिथियां हमरे यह सावन के अधिक मास का जो संजोग होता है इसमें ये साथ तिथियां फिर से बोलो पंचमी, अश्तमी, एकादशी, प्रदोश, शिवरात्री, अमावस्या, उनिमा ये वो तिथियां हैं साथ जिन तिथियों में अगर हम पांच दीप, गरत के घी के पांच दिये अगर अपने दर्वाजे के बाहर केवल भगवान की भकती के लिए, शिवतत्व की प्राप्ती के लिए वैसे तो दीप लगाना चाहिए तुलसी के क्यारे के पास लगा दो मंदिर में लगा दो या शिवाले पर लगा दो या देवाले पर लगा दो और इसकी चड़ पानी में अगर कहीं न जा पाओ अगर पानी वानी बरस रहा है जगा जगा बहुत पानी है भले इधर छेत्र में इतना ना दिख रहा हो पर अन्य छेत्रों में बहुत पानी है तो कोई ना जा पाए तो भगवान का इस्मरण करकर उन दीप को भगवान के सामने प्रजुलित करकर पांच दिये इन तिथियों में पंचमी, अश्टमी, एकादशी, प्रदोष, शिवरात्री, आमावस्या और पुन्निमा जो सावन के महीने में अधिक मास पड़ता है उसमें ये साथ तिथियों पर जो पांच दीप भगवान के समने प्रजलित करकर अपने दरवाजे के पास में बाहर की और रख देता ह उसके घर में कभी रोग, बिमारी और लच्मी की कोई कमती नहीं होती उसका जीवन साड़ता है पर सावन के महीने में अधिक मास के संजोग पर यो था बाकी के समय पर अधिक मास कोई से भी अगर महीने में आ गया असाड़ता आ गया या कोई महीने में कार्टिक आ गया कर्मन नहीं है मालाज सावन के महीने में अगर अधिक मास कड़ रहा है तो यह पास्तितियां अब कई लोग करते हैं गुरुजी पंचमी हम दो लें दो पंचमी आईगी दो एका दशी कवर्णा ना जावे तो हम कौन सी तो यहां एक भी अगर आप कर रहे हो साथ तितियों मे से एक पीप अगर यह नहीं कर पाओ तो अगली कर लो अगली नहीं कर पाओ तो यह इस मरेण में रहे कर सोला अगस्त को अमावस्या पड़ेगी अधिक मास की विराम दिवा से दूसरे दिन बापिस सावन का संजोग रहेगा उस दिन एक कनेर का पुष्ट दो लोटा जल बाबा को समर्पित करने का प्रयास करने को कथा में भी पहले कहा महमान तुमारे यहां रहते हैं जब तक बच्चों को कु होगा सावन बापिस चालू होगा उस दिन 33 कोटी देवता यक्ष गंधर्व देवता पित्तर सब उस दिन लुटाते हैं संपदा देते हैं वे बहु देते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का फूल संकर भगवान पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारा बंदा बाप पर चालू